अब अगर हम बात करें अपूर्ण प्रतियोगी बाजार का स्वरूप, तो ये भी अपने आप में दो प्रकार का स्वरूप रखता है। जैसे पहले अगर इसके स्वरूप की बात करें तो वो है द्वयाधिकार, यानी यहाँ पर आ, किसी वस्त किसी वस्तु के केवल दो विक्रेता होते हैं और ये दोनों ही जो विक्रेता होते हैं वो एक ही प्रकार की वस्तु का उत्पादन करते हैं और द्वयाधिकार की जो स्थिति होती है वहाँ पर जो होता है समान मूल्य नीति लागू होती है। जो विक्रेता होते हैं वो उस वस्तु का समान मूल्य निर्धारित करते हैं। दूसरे अगर हम इसके बाजार की बात करें तो अल्पाधिकार बाजार, यानी कि बहुत कम थोड़े से विक्रेता होते हैं वहाँ पर बाजार में, दो से लेकिन ज़्यादा होते हैं, एक और दो से ज़्यादा होते हैं, यानी कि एकाधिकार की स्थिति भी नहीं बन पाती, द्वयाधिकार की स्थिति भी नहीं बन पाती, तो यहाँ पर जो थोड़े से ज़्यादा विक्रेता होते हैं तो वहाँ पर हम अल्पाधिकार की बात कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत कम विक्रेता होते हैं। अब अगर हम भारत के संदर्भ में अगर हम इसकी बात करते हैं तो हम देखते हैं कि टाटा स्टील है या बोकारो का स्टील प्लांट प्लांट है, मैसूर के स्टील प्लांट की अगर हम बात करें, या हम देखते हैं कि हिंदुस्तान हिंदुस्तान स्टील है, तो ये कुछ ऐसी बड़ी कंपनियां हैं जो इनका जो स्टील का जो प्रोडक्शन होता है वो कुछ बड़ी कंपनियों के हाथ तक ही सीमित है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये ये जो कंपनियां हैं वो अल्पाधिकार बाजार के अंतर्गत हैं। तो आइए एक परिभाषा के आधार पर अल्पाधिकार बाजार को और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
मेयर्स के अनुसार अल्पाधिकार बाजार की उस अवस्था को कहते हैं जहां विक्रेताओं की संख्या इतनी कम होती है कि प्रत्येक विक्रेता की पूर्ति का बाजार की कीमत पर प्रभाव पड़ता है तथा प्रत्येक विक्रेता इस बात को जानता है। श्रीमती जॉन रॉबिन्सन के अनुसार अल्पाधिकार एकाधिकार एवं पूर्ण प्रतियोगिता की मध्यवर्ती स्थिति है जिसमें विक्रेताओं की संख्या एक से अधिक होती है, लेकिन इतनी बड़ी नहीं कि बाजार कीमत पर किसी एक के प्रभाव को नगण्य बना दे।
तो आपने देखा कि किस प्रकार अल्पाधिकार बाजार वास्तव में एकाधिकार और द्वयाधिकार के थोड़े से आगे की प्रक्रिया है, जहां पर एक या दो विक्रेता ना होकर थोड़े से अधिक विक्रेता होते हैं, लेकिन इसका जो स्वरूप होता है उसमें भी कुछ भिन्नताएं पाई जाती है। तो आइए देखते हैं कि अल्पाधिकार बाजार का स्वरूप क्या है। अल्पाधिकार बाजार के स्वरूप की हम बात करते हैं तो पहला जो स्वरूप हमको देखने को मिलता है वो होता है विशुद्ध अल्पाधिकार, जहां पर जो सभी फर्में होती हैं, हालांकि वो दो से अधिक होती हैं, तो जितनी भी फर्में होती हैं वो सब आपस में मिलकर एक ही तरह की वस्तु का उत्पादन करते हैं और वहाँ पर जिन वस्तुओं का उत्पादन होता है उनका मूल्य भी ये सभी फर्में जो उसमें शामिल होती हैं वो मिलकर उन वस्तुओं का मूल्य निर्धारित करते हैं।
दूसरे अगर हम इसके स्वरूप की बात करें तो हम देखते हैं विभेद अल्पाधिकार। अब विभेद अल्पाधिकार में सारे लोग मिलकर एक एक साथ ही वस्तु का उत्पादन नहीं करते, बल्कि अलग-अलग फर्में होती हैं और अलग-अलग तरह की वस्तु का वो उत्पादन करती हैं। तो यहाँ पर अगर हम कीमत निर्धारण की बात करते हैं तो प्रत्येक फर्म जो उनका उत्पादन लागत आया है, जो उनकी टेक्नोलॉजी है, उसके आधार पर वो वस्तु के कीमत का निर्धारण करते हैं। तीसरे अगर हम इसके प्रकार की बात करें तो हम देखते हैं सामूहिक अल्पाधिकार। यहाँ पर भी बहुत सारी फर्में आपस में एक साथ मिलकर किसी वस्तु का उत्पादन करती हैं और यहाँ पर जिस वस्तु का उत्पादन होता है उनमें जितने भी उत्पादक होते हैं उनका समान हस्तक्षेप रहता है, या हम कह सकते हैं कि कीमत निर्धारण में उन सबका समान रूप से सहयोग होता है या एक समझौते की नीति यहाँ पर लागू होती है। अगले अगर हम इसके प्रकार की बात करें तो हम देखते हैं कि आंशिक अल्पाधिकार, यानी कि वस्तुओं के उत्पादन में जो इनका सहयोग होता है वो आंशिक रहता है। अगला जो इसका स्वरूप है वो है पूर्ण अल्पाधिकार, यानी पूर्ण रूप से अलग-अलग फर्मों द्वारा अलग-अलग तरह की नीति बनाकर वस्तु का उत्पादन इसके अंतर्गत किया जाता है। अब पूर्ण प्रतियोगिता क्या है और उसकी दशाएं क्या है, इसके बारे में हमने विस्तार से देखा, लेकिन कई बार हम देखते हैं कि उनकी जिन दशाओं का अध्ययन हम कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं काल्पनिक सी लगती है, या कहीं ना कहीं ये लगता है कि इन सभी बिंदुओं का हम एक आलोचनात्मक अध्ययन भी कर सकते हैं। तो क्या वास्तव में ये दशाएं काल्पनिक हैं या किन बिंदुओं के आधार पर कैसे हम कह सकते हैं कि पूर्ण प्रतियोगिता की जिन दशाओं का के बारे में हम बात कर रहे हैं वो काल्पनिक है? आइए देखते हैं। सबसे पहली बात ये कि वहाँ पर ये माना गया कि क्रेता और विक्रेताओं की संख्या बहुत अधिक है, लेकिन साधारणतः बाजार में ऐसा होता नहीं है, क्योंकि एक वस्तु के, एक निश्चित वस्तु के थोड़े से उत्पादक और थोड़े से विक्रेता होते हैं। अगर बहुत से उत्पादक या बहुत से विक्रेता हो जाएंगे तो जिस मूल्य की वो अपेक्षा कर रहे हैं वो शायद उनको ना मिल पाए, या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि उनको लाभ की जगह हानि भी होने लगेगी। तो ये मान लेना कि किसी वस्तु के बहुत से विक्रेता या बहुत से क्रेता है, कहीं ना कहीं काल्पनिक सी धारणा लगती है। दूसरा अगर हम कहें तो देखते हैं कि पूर्ण प्रतियोगी बाजार में माना गया है कि जिन वस्तुओं का विक्रय होता है या उत्पादन होता है वो समरूप होती हैं, लेकिन वास्तव में ये भी काल्पनिक सी बात लगती है, क्योंकि जब अलग-अलग विक्रेता हैं, अलग-अलग उत्पादक हैं, तो जाहिर सी बात है उनके उत्पादन की टेक्निक, उनकी विधियां और उनके जो उत्पादन के साधन होंगे उनमें काफ़ी परिवर्तन होगा, काफ़ी चेंजेस होंगे। दूसरी बात, जो उत्पादन के जिन साधनों का, जिन कच्चे मालों का वो प्रयोग कर रहे हैं, उसमें भी अंतर होगा। तो यहाँ पर जो उत्पादित वस्तु है वो कहीं ना कहीं समरूप तो नहीं पाई जाएँगी, भले उनमें छोटा अंतर हो, थोड़ा बहुत अंतर हो उनके रूप में, लेकिन आंशिक भिन्नता तो जरूर पाई जाएगी। यानी ये कहना कि वस्तुएँ सारी की सारी वस्तुएँ समरूप है, ये कहीं ना कहीं काल्पनिक लगता है। तीसरे अगर हम इसकी दशा की बात करें तो हमने देखा कि यहाँ पर फर्मों के स्वतंत्र प्रवेश और बहिर्गमन की बात की गई, लेकिन वास्तव में ऐसा होता नहीं है। फर्मों के बाजार में आने और जाने में बहुत सारे सार्वजनिक प्रतिबंध भी रहते हैं और बहुत सारी जो कंपनियाँ रहती हैं वो प्रवेश और बहिर्गमन के लिए पर्याप्त मात्रा में प्रतिबंध लगाकर रखती हैं। वैसे ही अगला बिंदु अगर हम बाजार के पूर्ण ज्ञान की बात करें, हमने देखा कि पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में जो विक्रेता या उत्पादक होते हैं वो वस्तु का के जो विक्रे जो क्रेता होते हैं, ऐसा माना गया है कि उनको बाजार की दशाओं का पूर्ण ज्ञान होगा। यानी कि क्रेता क्या खरीदना चाहता है, क्या उसकी मांग है, क्या उसका फैशन है, उसको जो विक्रेता है वो भांप लेता है, वो जानता है। लेकिन वास्तव में ऐसा होता नहीं है। क्रेता की जो डिमांड होती है वो समय-समय पर ये बोलते हैं कि बहुत जल्दी-जल्दी बदलती है, फैशन और रुचि में बहुत जल्दी-जल्दी परिवर्तन होता है। तो ये कैसे हम कह सकते हैं कि विक्रेता जो है वो क्रेता की जो मनोदशा है उसको बहुत अच्छे से वो पढ़ लेता है और बाजार की दशाओं को वो बहुत अच्छे से जान सकता है। तो ये जो स्थिति है कि क्रेताओं का पूर्ण ज्ञान होता है, ये भी कहीं ना कहीं काल्पनिक सी लगती है। अगले बिंदु की अगर हम बात करें तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में माना गया है कि उत्पत्ति के जो साधन होते हैं वो पूर्णतया गतिशील होते हैं, लेकिन वास्तव में कोई भी साधन गतिशील नहीं होता। यहाँ तक कि हम कहें तो कई बार तो पूंजी भी गतिशील नहीं होती है। तो यहाँ पर ये मान लेना कि उत्पत्ति के समस्त साधन गतिशील हैं, कहीं ना कहीं काल्पनिक से प्रतीत होता है। तो ये कुछ ऐसे बिंदु हैं जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि पूर्ण प्रतियोगिता की जो स्थिति है, जो पूर्ण प्रतियोगिता की दशाओं के निर्माण के लिए जो बिंदु दिए गए हैं वो कहीं ना कहीं काल्पनिक से प्रतीत होते हैं। अब अगर हम बात करते हैं अल्पाधिकार के विशेषताओं की, तो अल्पाधिकार की विशेषताओं के अंतर्गत सबसे पहले हम देखते हैं कि विक्रेताओं की संख्या का कम होना। हमने देखा कि एकाधिकार और द्वयाधिकार से थोड़े से ही आगे की स्थिति अल्पाधिकार है। तो यहाँ पर एक या दो से अधिक विक्रेता होते हैं, लेकिन फिर भी अपेक्षाकृत जैसे हम पूर्ण प्रतियोगिता बाजार के बारे में देखते हैं उसकी अपेक्षा अल्पाधिकार में किसी वस्तु के थोड़े से विक्रेता होते हैं।
दूसरे बिंदु की अगर हम बात करें तो मांग की अनिश्चितता यहाँ पर बनी रहती है, यानी कि अब क्योंकि विक्रेताओं की संख्या बहुत कम है तो वो बहुत आसानी से इस बात का अंदेशा नहीं लगा पाते कि वास्तव में वो जिस वस्तु का उत्पादन कर रहे हैं भविष्य में उसकी मांग कितनी होने वाली है, बढ़ने वाली है या घटने वाली है। यानी हम कह सकते हैं कि मांग की अनिश्चितता हमेशा बनी रहती है। तीसरी इसकी विशेषता की बात करें तो हम देखते हैं कि परस्पर विरोधी प्रवृत्तियां जो होती है वो यहाँ पर प्रभावशाली रहती हैं। एक या दो से तो अधिक हो गए विक्रेता, विक्रेताओं की संख्या अलग-अलग है तो उनमें जो दशाएं होती हैं वो कई बार सहयोग की भी होती है और कई बार विरोध की भी होती है, तो यहाँ पर विरोध की प्रवृत्ति भी बनी रहती है। अगले हम इसकी विशेषता की बात करें तो हम देखते हैं कि एकाधिकारी तत्व भी यहाँ पर प्रभावशाली रहता है। अब क्योंकि हमने देखा कि बहुत कम विक्रेता होते हैं, बहुत कम उत्पादक होते हैं, तो कहीं ना कहीं एक जो विक्रेता है वो बाकी विक्रेताओं को हटाकर अपने, अपना एकाधिकार स्थापित करने, अपने स्वामित्व को, अपनी जड़ों को मजबूत करने का लगातार प्रयास करता रहता है। तो ये एक इसकी विशेषता है। अगली अगर हम बात करें इसकी विशेषताओं की तो हम देखते हैं कि कीमत स्थिरता बनी रहती है। अब क्योंकि जितने विक्रेता हैं वहाँ बाजार में वो सब आपस में मिलकर बाजार के में जो जिन वस्तु का विक्रय किया जा रहा है उसकी कीमत का निर्धारण वो करते हैं। लेकिन क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है कि वस्तु की मांग और पूर्ति में काफी परिवर्तन आता है, लेकिन फिर भी उस वस्तु की कीमत स्थिर बनी रहती है, स्थायी बनी रहती है। अगली इसकी विशेषता की बात करें तो यहाँ पर फर्मों का प्रवेश और बहिर्गमन जो होता है वो थोड़ा सा कठिन होता है। जैसे कि हमने पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में पढ़ा था कि वहाँ क्योंकि बहुत प्रतियोगिता अच्छी खासी पाई जाती है, वहाँ पर फर्मों के प्रवेश और बहिर्गमन पर कोई प्रतिबंध नहीं होता। लेकिन अगर हम अल्पाधिकार बाजार की बात करें तो अपेक्षाकृत यहाँ पर थोड़ा सा कठिन होता है बाजार में किसी नई फर्म का प्रवेश लेना या बाहर निकलना। अगले अगर हम इसके पॉइंट की बात करें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर विज्ञापन और बिक्री को प्रोत्साहित किया जाता है। जैसे कि हमने पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में देखा कि वहाँ पर जो व्यय होते हैं वो उनमें विज्ञापन और विक्रय व्यय शामिल नहीं होते, लेकिन यहाँ क्योंकि वस्तु को उत्पादित स्थल से निकाल कर बाजार तक लाना है तो विज्ञापन और विक्रय के व्यय भी इसके अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। तो ये तो थी विशेषताओं की बात। अब हम देखते हैं एकाधिकारी प्रतियोगिता क्या है। एकाधिकारी प्रतियोगिता अगर हम वास्तव में इसको देखें तो ऐसे लगता है कि एकाधिकार में तो वास्तव में केवल एक ही विक्रेता होता है, तो यहाँ पर तो प्रतियोगिता की बात ही नहीं आती है। लेकिन एकाधिकारी प्रतियोगिता की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो स्थिति बनती है ये कहीं ना कहीं पूर्ण प्रतियोगिता और विशुद्ध एकाधिकार, यानी जहाँ सिर्फ एक उत्पादक है और जहाँ बहुत से उत्पादक है, इन दोनों के बीच की स्थिति को यह दर्शाती है। आइए प्रोफेसर चैम्बरलेन की परिभाषा से एकाधिकारी प्रतियोगिता को और अच्छे से समझने का प्रयास करें।
प्रोफेसर चैम्बरलेन के अनुसार व्यवहार में न तो पूर्ण प्रतियोगिता पाई जाती है और न ही विशुद्ध एकाधिकार, बल्कि इन दोनों के बीच की स्थिति पाई जाती है। वास्तव में व्यवहारिक जीवन में बाज़ार में एकाधिकारी प्रतियोगिता की स्थिति पाई जाती है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार प्रोफेसर चैम्बरलिन ने भी ये माना है कि जो एकाधिकारी प्रतियोगिता होती है वो हालाँकि उसमें जो विक्रेता होते हैं वो पूर्ण प्रतियोगी बाजार से कम लेकिन विशुद्ध एकाधिकार से ज़्यादा होते हैं, इसलिए वहाँ पर प्रतियोगिता की स्थिति का बन पाना वाजिब है। तो यहाँ पर जब हम विशेषताओं की बात करते हैं, एकाधिकारी प्रतियोगिता की विशेषताओं की बात करते हैं, तो कुछ मूल बिंदु जो निकलकर सामने आते हैं वो है सबसे पहला कि यहाँ पर विक्रेताओं की संख्या अधिक होती है। पूर्ण प्रतियोगिता जितनी ना भी हो तो भी एक से तो अधिक होती है, ऐसा माना है। दूसरी इसकी विशेषता यह है कि यहाँ पर जिन वस्तुओं का उत्पादन होता है उनमें निकट स्थानापन्न वस्तुएँ होती हैं, यानी उनके स्थान पर हम दूसरी वस्तु का लगभग उसी तरह की वस्तुओं का उत्पादन करने के लिए, विक्रय करने के लिए बाजार में उनको प्रस्तुत किया जा सकता है। तीसरी विशेषता की जब हम बात करते हैं तो वस्तुओं में उत्पादन विभेद रहता है। अब जाहिर सी बात है कि बहुत से उत्पादक हैं, बहुत से विक्रेता हैं, अलग-अलग विधियों का प्रयोग किया गया है, तो कहीं ना कहीं उत्पादन भिन्नता जरूर आएगी। अगली विशेषता की बात करते हैं तो हम यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पर भी पूर्ण प्रतियोगिता की तरह ही किसी फर्म के प्रवेश या बहिर्गमन की स्वतंत्रता पर जो प्रतिबंध है वो बना रहता है। उसी तरह हम एक और इसकी विशेषता देखते हैं कि जितनी भी फर्म होती हैं उनमें उनको जो है कीमत निर्धारण के लिए सामान्य रूप से उनके हस्तक्षेप की संभावना बनी रहती है, यानी कि दो तीन जितनी भी फर्म है, फर्मों की संख्या अपेक्षाकृत कम होती है, लेकिन जब कीमत निर्धारण की बात आती है, वस्तु की कीमत को निश्चित करने की बात आती है, तो सभी फर्में जो होती है वो समान रूप से सहयोग करती हैं। अब हम बात करते हैं बाजार के तीसरे स्वरूप यानी कि एकाधिकार बाजार की, जिसे कि नाम से स्पष्ट है कि एकाधिकार यानी किसी एक व्यक्ति का अधिकार। एकाधिकार यहाँ दो शब्दों से मिलकर बना है, मोनोस और पोलस। मोनोस को अगर देखें तो मोनोस का जो अर्थ है वो है अकेला और पोलस का जो अर्थ है वो है विक्रेता। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ से स्पष्ट हो जाता है कि ऐसा बाजार जहाँ किसी वस्तु का केवल एक ही विक्रेता होता है। एकाधिकार बाजार के स्वरूप को बहुत अच्छे से समझने के लिए आइए हम कुछ अर्थशास्त्रियों की परिभाषाओं का अध्ययन करते हैं।
प्रोफेसर लर्नर के अनुसार एकाधिकारी का अभिप्राय उस विक्रेता से है जिसकी वस्तु के लिए मांग का वक्र गिरती हुई रेखा के रूप में होता है।
प्रोफेसर थॉमस के अनुसार विस्तृत अर्थ में एकाधिकार शब्द वस्तुओं या सेवाओं के किसी भी प्रभावपूर्ण कीमत नियंत्रण को व्यक्त करता है, चाहे वह मांग का हो अथवा पूर्ति का। लेकिन संकुचित अर्थ में इसका प्रयोग उत्पादकों तथा विक्रेताओं के एक ऐसे संघ से होता है जो कि वस्तुओं तथा सेवाओं की पूर्ति कीमत पर नियंत्रण रखता है। प्रोफेसर बोल्डिंग के अनुसार विशुद्ध एकाधिकार एक ऐसी फर्म होती है जो किसी ऐसी वस्तु का उत्पादन करती है जिसका अन्य फर्मों द्वारा उत्पादित वस्तुओं में कोई प्रभावपूर्ण स्थानापन्न नहीं होता है।
तो आपने देखा कि सभी अर्थशास्त्रियों का मानना है कि कहीं ना कहीं एकाधिकार बाजार किसी एक ही व्यक्ति के द्वारा चलाया गया बाजार होता है, जहां बाजार के पूर्ण जो ताकतें होती हैं, वस्तु का कीमत निर्धारण, मांग या पूर्ति, सब पर किसी एक व्यक्ति का ही पूर्ण नियंत्रण होता है। अब अगर हम बात करें एकाधिकार बाजार की विशेषताओं की, तो जैसे कि हमने इसके अर्थ में देखा, वे सारे बिंदु इसके विशेषताओं के अंतर्गत आते हैं। जैसे इसके सबसे पहली विशेषता है कि किसी वस्तु का बाजार में एक विक्रेता या एक ही निर्माता होता है। दूसरे अगर हम इसकी विशेषता की बात करें तो हम देखते हैं कि पूर्ति पर पूरा का पूरा नियंत्रण सिर्फ उसी एक व्यक्ति का होता है। यानी अगर किसी वस्तु की मांग किसी समय में बाजार में बढ़ जाती है तो उसकी पूर्ति केवल वही एक व्यक्ति कर सकता है जो उसका विक्रेता है। तीसरी अगर हम इसकी विशेषता की बात करें तो इसके यहाँ पर बाजार में जिन वस्तुओं का विक्रय किया जा रहा है लगभग उसके निकट स्थानापन्न वस्तुओं का अभाव रहता है, तभी तो वो व्यक्ति उस पूरे बाजार पर एकाधिकार स्थापित कर पाएगा। अगले हम इसकी विशेषता की बात करें तो हम यहाँ पर देखते हैं कि कीमत निर्धारण की जो कीमत निर्धारण की जो शक्ति होती है वो पूरी की पूरी उस एकाधिकारी विक्रेता के हाथ में सीमित हो जाती है। अगली इसकी विशेषता है कि यहाँ पर नई फर्मों के प्रवेश और बहिर्गमन पर पूर्णता प्रतिबंध रहता है। अगर कोई नई फर्म वहाँ पर प्रवेश कर जाती है तो कहीं ना कहीं एकाधिकार का जो अस्तित्व है वो पूरी तरह से समाप्त हो जाता है। वैसे ही एक इसकी और महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि यहाँ पर कीमत विभेद का बहुत महत्वपूर्ण स्थान नहीं रहता है, क्योंकि कीमत के निर्धारण का पूरा का पूरा अधिकार केवल उस वस्तु के विक्रेता या उसके उत्पादक को ही होता है।
पूर्ण प्रतियोगिता एवं एकाधिकार बाजार में अंतर। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में हम देखते हैं कि वस्तु की अनेक फर्में होती हैं और उद्योग और फर्मों में अंतर होता है, लेकिन एकाधिकार बाजार में केवल एक फर्म होती है और उद्योग में और फर्म में कोई अंतर नहीं होता। जैसे कि हमने देखा कि इसे ही एक समूह मान लिया जाता है।
पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में एक फर्म का उद्योग की पूर्ति पर कोई नियंत्रण नहीं होता। ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि यहाँ पर वस्तु के बहुत से विक्रेता होते हैं, लेकिन एकाधिकार बाजार में क्योंकि एक ही विक्रेता या उत्पादक होता है, इसलिए यहाँ पर पूर्ति पर पूरा नियंत्रण होता है। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में फर्मों को उद्योग में प्रवेश करने या बहिर्गमन की पूरी स्वतंत्रता होती है, लेकिन एकाधिकार बाजार में इस तरह की स्वतंत्रता नहीं होती। यहाँ पर किसी दूसरे फर्म के प्रवेश का पूर्णतः प्रतिबंध होता है। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में समरूप वस्तुओं का उत्पादन यानी कि एक तरह एक समान ही वस्तु का उत्पादन किया जाता है। ये भी हो सकता है कि समरूप वस्तु का उत्पादन होने के कारण पूर्ण स्थानापन्न वस्तुएं बाजार में उपलब्ध हों, लेकिन एकाधिकार बाजार में वस्तु की कोई निकट स्थानापन्न वस्तु बाजार में नहीं होती है। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में हम देखते हैं कि फर्में मूल्य निर्धारक न होकर मूल्य स्वीकार करने वाली होती है, यानी जो मूल्य निर्धारित कर दिया जाता है वही उन्हें स्वीकार करना होता है। लेकिन एकाधिकारी क्योंकि अकेला स्वामी होता है, इसलिए वो स्वयं वस्तु का मूल्य निर्धारित करता है। पूर्ण प्रतियोगिता की एक महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि वहां पर उत्पादित या विक्रय की जाने वाली वस्तु का मूल्य एक होता है, लेकिन एकाधिकार में मूल्य विभेद की संभावना परिस्थिति के अनुसार या समय के अनुसार बदलती रहती है। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में हम देखते हैं कि औसत आय और सीमांत आय दोनों एक, दोनों की एक ही रेखा होती है, लेकिन आधार रेखा के समानांतर होती है। जबकि एकाधिकार बाजार की हम बात करें तो एकाधिकार बाजार में औसत आय और सीमांत आय दोनों ही रेखाएं अलग होती है। सीमांत आय रेखा औसत आय रेखा से नीचे रहती है। दीर्घकाल में जो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार है वहां दीर्घकाल में केवल सामान्य लाभ की प्राप्ति होती है, जबकि एकाधिकार प्रतियोगिता में दीर्घकालीन, दीर्घकाल में असामान्य लाभ अर्जित कर सकती है, क्योंकि एकाधिकारी व्यक्ति वस्तु के मूल्य निर्धारक का अकेला स्वामी होता है, वो समय के अनुसार परिस्थिति के अनुसार वस्तु के मूल्य को परिवर्तित कर देता है। एकाधिकार और एकाधिकृत प्रतियोगिता में अंतर अगर हम देखते हैं तो हम पाते हैं कि एकाधिकार के अंतर्गत केवल एक फर्म होती है, जबकि एकाधिकृत प्रतियोगिता में कई फर्में होती हैं। विभिन्न फर्में जो होती हैं वो एक उद्योग के रूप में जब सम्मिलित होती हैं तो समूह का रूप धारण कर लेती हैं। एकाधिकार में हम देखते हैं कि एक समान वस्तु का उत्पादन किया जाता है, जबकि एकाधिकृत प्रतियोगिता में विभेदीकृत वस्तु, अलग-अलग तरह की वस्तु का उत्पादन किया जाता है। एकाधिकार बाजार में हम देखते हैं कि वस्तु के निकट स्थानापन्न वस्तु नहीं होती है, लेकिन एकाधिकृत प्रतियोगिता में जिन वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है उनकी निकट स्थानापन्न वस्तुएं पाई जाती हैं। एकाधिकार बाजार में कीमत विभेद यानी कीमत में परिवर्तन संभव है, लेकिन एकाधिकृत प्रतियोगिता में कीमत विभेद का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है।
विक्रय लागत की अगर हम बात करें तो एकाधिकार में इसे इग्नोर किया जाता है। एकाधिकार विक्रय एकाधिकार के अंतर्गत विक्रय लागतों का कोई महत्व नहीं होता, लेकिन एकाधिकृत प्रतियोगिता में विक्रय लागतों को शामिल किया जाता है, इसलिए कहा जा सकता है कि विक्रय लागतों का महत्वपूर्ण प्रभाव इस पर पड़ता है। एकाधिकार बाजार में नई फर्मों के प्रवेश पर प्रतिबंध रहता है, जबकि एकाधिकृत प्रतियोगिता में नई फर्म उद्योग में प्रवेश भी कर सकती है और बाहर भी निकल सकती है।